नमस्कार। तो आज हमारे साथ हैं डॉक्टर ईशान गर्ग और उनकी माताजी सविता गर्ग जी। आपको कैसा लगा?
अच्छा लगा सर, यहाँ आके बहुत अच्छा लग रहा है। 10 डेज कब निकल गए पता नहीं चल रहा हम लोगों को।
बहुत बढ़िया।
अब कल
जो परेशानियां थी उनमें कितना आराम लग रहा है?
नहीं, आराम है, फ्लेक्सिबिलिटी आई है बॉडी में।
फ्लेक्सिबिलिटी आई है, बहुत बढ़िया। अगर और कोई प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं।
सर मैं पूछना चाह रही हूँ कि जैसे शुगर को क्या हम ख़त्म कर सकते हैं, जड़ से ख़त्म हो सकती है क्या शुगर?
बिल्कुल। शुगर के लिए मूल रूप से ये कहा जाता है कि शुगर एक ऐसी बीमारी है कि हो गई तो मरघट में ही छूटती है। <clears throat> सामान्य लोग ये कहते हैं शुगर के लिए। कुछ लोग ये कहते हैं कि नहीं, हम शुगर को 5 दिन में ख़त्म कर देंगे। ये दोनों ही स्टेटमेंट एक तरीके से गलत है। ना तो ऐसा है कि मरघट में ही छूटेगी और ना ऐसा है कि वो 3 दिन में या 5 दिन में ख़त्म हो जाएगी। एक बहुत पुराने समय से कहावत कही जाती रही है कि दुनिया में कुछ भी ऐसा नहीं है जो इम्पॉसिबल हो। Nothing is impossible in this world. अगर पूरे सच्चे मन से प्रयास किया जाए तो आदमी ईश्वर को पा लेता है। शुगर को सही करना तो कोई बहुत बड़ी बात है नहीं। लेकिन कोई अगर ये कहे कि केवल एक चूरन खा के शुगर सही हो जाती है या एक पेड़ के पत्ते के रस को पी करके शुगर को 3 दिन में ख़त्म किया जा सकता है, वो पूरे तरीके से सही नहीं माना जा सकता। शुगर के ख़त्म होने का केवल एक तरीका होगा, और वो शुगर के ही नहीं, वो किसी भी बीमारी के। अगर आप किसी भी समस्या का, बीमारी भी शरीर में रोग का रूप होती है, किसी भी समस्या का आप अगर मूल कारण समझ जाएंगे तो फिर निवारण उसका आराम से हो जाएगा। और शुगर के लिए मूल कारण होता है, आप कैसे भी करके ये समझ जाएं कि जब से व्यायाम में और काम में कमियां आई हैं तब से शुगर होना चालू हुई है लोगों को। और इसीलिए शुगर को राज रोग भी बोला गया है। राज रोग का मतलब होता है जो लोग राजाओं जैसा जीवन जीना चालू कर देते हैं।
राजा, यस सर,
राजाओं जैसा मतलब सामान्य तौर पर ऐसा होता है कि सारे सुख सुविधाएं हैं, अपने को कोई काम नहीं करना पड़ रहा है, बढ़िया आराम से रह रहे हैं, बढ़िया बढ़िया खा रहे हैं, लेकिन उसको खाने के बाद पचाने का भी प्रक्रम नहीं कर रहे।
आलिशान
तो निश्चित ही वो जो लाइफस्टाइल है, वो लाइफस्टाइल हमारे लिए कुछ ऐसी बीमारियां पैदा करेगी। उन बीमारियों में एक बीमारी होती है शुगर। तो अगर हम राजाओं जैसे जीवन का यापन तो कर लें, कोई दिक्कत नहीं है। राजा पहले रहते ही थे, लेकिन राजाओं को शुगर थोड़ी होती थी। क्यों? क्योंकि वो राजाओं जैसे जीवन को जीने के बाद आखेट करते थे, खेलने चले जाते थे, वो पता लगे कि कहीं निकल गए हिरन को मारने के लिए। अब वैसे तो जानवर को मारना कोई बहुत अच्छी बात नहीं होती थी, लेकिन उसके लिए जो प्रयास रहते थे, जो व्यायाम काम जो रहता था उनका, दौड़ना है, जाना है, वो जो था वो शरीर में ऊर्जा के संग्रह को रोकता रहता था। ऊर्जा संग्रह बिल्कुल कुछ न कुछ ऐसा जिससे जो आपने खाया है वो पच जाए, उसकी ऊर्जा खत्म कर दो आप।
युद्ध अभ्यास वगैरह है।
अगर ये कर सकते हो आप, तो ये समझने की आवश्यकता है कि अगर आपको शुगर हो रही है, शुगर का मूल कारण होता है कि आप जो खा रहे हैं उसको पूरा पचा नहीं पा रहे हैं, तो अपच हो रही है। धीरे धीरे करके लाइफस्टाइल आपकी खराब होने की वजह से जो आप खा रहे हैं उसकी कैलोरी आपके शरीर में जमा होती चली जा रही है। धीरे धीरे करके कैलोरी जमा होती है तो कहा जाता है सर्वे रोगा मलावसा, सारे के सारे रोग हो जाते हैं अगर शरीर में कैलोरी जमा होती है मल के रूप में। तो पेनक्रियाज की एक्टिविटी जो है वो कम हो जाती है। पेनक्रियाज की एक्टिविटी कम हो गई, अपन कहते हैं कि नीम के पत्ते खा के शुगर सही कर लो, तो पेनक्रियाज की एक्टिविटी बढ़ानी पड़ेगी। पेनक्रियाज की एक्टिविटी बढ़ाने के लिए पेनक्रियाज पर ब्लड सर्कुलेशन पहुंचे, पेनक्रियाज पर प्रॉपर मात्रा में ऑक्सीजन पहुंचे, पेनक्रियाज की फंक्शनल एबिलिटीज बढ़ाने के लिए पेनक्रियाज पर फूड और ऑक्सीजन प्रॉपर पहुंचेगा, उसकी वर्किंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी, उसकी कोशिकाएं जो है ना वो फिर से जीवित हो जाएंगी। सूखते हुए पेड़ को आप ऊपर से उसके पत्तों को गुलाब जल से धोते रहो और एक ग्लास पानी उसकी जड़ में डाल दो, जड़ में डाला हुआ पानी उसके लिए अमृत जैसा काम करेगा। गुलाब जल से पत्तियों को धोते रहोगे, पत्तियां सूख के झड़ जाएंगी। तो ठीक ऐसे ही हमें शुगर को खत्म करना है तो केवल बेसिक पॉइंट पे काम करना है। अब व्यायाम और नियमित आहार, अच्छा संतुलित भोजन और नियमित व्यायाम अगर हो जाता है तो डेफिनेटली शुगर पूरे तरीके से कंट्रोल करी जा सकती है। हमारे, मुझे लगता है कि सैकड़ों नहीं हजारों लोग ऐसे हैं जो शुगर को बिल्कुल ठीक करके बैठे हुए हैं, जो दवाइयां ले रहे थे उनकी दवाइयां छूट गई हैं, जो इंसुलिन लेते हैं, इंसुलिन वाले जो पेशेंट होते हैं वो टाइप 1 डायबिटिक बोले जाते हैं, उनमें इंसुलिन डिपेंडेंसी आ जाती है। तो तुरंत ही ये कहना तो खैर सही नहीं होगा कि इंसुलिन भी छूट जाता है लोगों का। अब छूट जाता है ये डिपेंड करता है कि उनकी जो पैंक्रियाज की कंडीशन है वो कैसी है। अगर वो रिवाइवल रेट उसकी अच्छी है और थोड़ा बहुत भी जान बची थी बीटा सेल्स में, अगर वो डेवलप हो सकती हैं, वो ठीक हो सकती हैं, तो पैंक्रियाज एक्टिव होगा, पैंक्रियाज एक्टिव होगा, पैंक्रियाज इंसुलिन बनाना चालू कर देगा, तो फिर इंसुलिन भी छूट जाता है और फिर दवाइयों पे आ जाते हैं कुछ दिन के लिए, उसके बाद दवाइयों को छोड़ करके इंसुलिन दवाइयां सब छूट जाती हैं। प्रयास बहुत अच्छा करना पड़ेगा, क्योंकि प्रयास अगर अच्छा है तो निश्चित ही करत करत अभ्यास के जड़मती होते सुजान बोला जाता है। शुगर तो डेफिनेटली बिल्कुल पूरे तरीके से सही की जा सकती है, और अगर आपने बहुत अच्छा फॉलो कर लिया, सिंपल सिंपल चीजें हैं, कोई ऐसा नहीं कि अपने को पहाड़ खोदना पड़ेगा या रॉकेट बनानी पड़ेगी। सिंपल, सवेरे जग गए, अच्छी मात्रा में पानी पी लिया, पानी पीने के बाद 5-7 मिनट 10 मिनट रुके, उसके बाद मोशन गए। मोशन जाते समय आपको जोर नहीं लगाना है आंतों पर, नहीं तो आंतें कमजोर हो जाती हैं। फिर उसके बाद सवेरे सवेरे मंजन करके फिर व्यायाम का नियम जरूर रखा जाए और शाम को भी खाना जल्दी खा करके शाम को खाने के बाद थोड़ा टहला जाए और अगर पॉसिबल हो जाए तो शाम के खाने के पहले थोड़ी देर व्यायाम कर लिया जाए। खाने पीने का रूटीन पूरा लिख के दिया जाएगा, उस रूटीन को अगर अच्छे से फॉलो करेंगे तो निश्चित ही आपकी शुगर बहुत बढ़िया तरीके से बैलेंस हो जाएगी। है? और क्या है दूसरा, और कोई प्रश्न था? तो डॉक्टर साहब को भी अच्छा आराम लगा,
बिल्कुल, एनर्जी, फ्लेक्सिबिलिटी।
फ्लेक्सिबिलिटी आई है
सर जैसे मेरे एसिडिटी होती है, पेट में गर्मी रहती है, जैसे मैं मतलब मेरे फेस पे पिंपल्स भी ये बार बार होते रहते हैं, तो ये पेट की गर्मी की वजह से ही है।
डेफिनेटली।
तो इसको कैसे शांत कर सकते हैं हम?
पेट की गर्मी को शांत करने का सबसे अच्छा तरीका जो होता है, दो चीजें, एक तो पानी और दूसरा प्राणायाम। आप पानी उस तरीके से पिएं कि वो पानी आपके सलाइवा को लेकर के जाए। पानी के लिए बोला जाता है आपो व भैषजम। आपो का मतलब जल, भैषजम का मतलब होता है औषधि। जल औषधि के जैसा काम करेगा अगर हम उसको अच्छे तरीके से लेंगे। हम क्या करते हैं, पानी को ऐसे घट घट करके डाल देते हैं तो वो फिर वो पेट को खराब कर देता है।
रोक के पीना, वो उस दिन बता रहे थे।
हाँ, मैंने लेक्चर में बताया था।
हाँ, बताया था।
तो आपको पानी को पीने के सलीके को, तरीके को बदलना पड़ेगा। और how to drink करके एक वीडियो है, मेरे नाम से चैनल है, उस पर उसको अगर पूरा देखेंगे तो उसमें समझ में आ जाएगा कि पानी के पीने का तरीका क्या होना चाहिए। दूसरा होता है प्राणायाम। प्राणायाम से शरीर में शुद्ध हवा का संचार अच्छी मात्रा में होता है, अशुद्ध हवा शरीर से अच्छी मात्रा में बाहर आ जाती है, तो शरीर में ठंडक पहुंचती है। और जो एसिडिटी है वो बेसिकली आयुर्वेद में पित्त से लिया गया है। पित्त 5 प्रकार का होता है। आजकल पित्त की वजह से गर्दन में दर्द, चेहरे पे जलन, आंखों में जलन, चिड़चिड़ापन, चेहरे पे फुंसियां होना, एकदम से हीटिंग फ्लशेस टाइप का चेहरा पूरा लाल बना रहना, सिर में भी दर्द आ जाता है, बाल भी झड़ना चालू हो जाते हैं, बहुत सारी समस्याएं हैं। इसको बैलेंस अगर करना है तो आपको कैसे भी करके शरीर को ठंडी प्रकृति की तरफ ले जाना पड़ेगा। पित्त में बोला भी जाता है पित्त वृद्धो शीत कामिता, मतलब पित्त जब बढ़ेगा तो ठंडी चीजों का मन करना चालू करेगा। ठंडी चीज खा लें, ठंडे प्रदेश में चले जाएं, एसी को 16 पे कर दिया जाए तो मजा आएगा, अच्छा लगेगा उससे। क्योंकि जब जब पित्त बढ़ता है मतलब गर्मी बढ़ रही है, गर्मी को बैलेंस करने के लिए आपको सर्दी को ज्यादा बढ़ाना पड़ेगा। जितनी सर्दी बढ़ा दोगे आप, गर्मी और सर्दी अपने आप को न्यूट्रलाइज करके बैलेंस कर लेगी, उससे आराम मिल जाता है। तो अब अपने को एक तो प्राणायाम ज्यादा करना है, दूसरा पानी की मात्रा ज्यादा मात्रा में थोड़ा थोड़ा करके बार बार करके पानी पिया जाए। खाने के तुरंत पहले, खाने के तुरंत बाद पानी बिल्कुल ना पिया जाए। अगर आपको पानी पीने की आवश्यकता लगती है खाते समय तो फिर 2-3 ग्लास खाने के बाद आप एक घूंट पानी पी लीजिए, वो चल जाएगा। बाकी पूरे दिन में लगभग लगभग 3.5 से 4.5 लीटर के आसपास पानी आपका एक एक ग्लास करके होना चाहिए। सवेरे का पानी जो है वो इसमें नहीं आएगा।
अगर इतना कर लेते हैं तो आपकी ये एसिडिटी, पेट की जलन जो है ना, ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगी। एक और बहुत अच्छा तरीका होता है कि आप कैसे भी करके आंतों पर जोर जो पड़ रहा है उसको खत्म करो।
छाछ वगैरह से ठंडक मिलती है क्या?
छाछ ठीक है, छाछ चलेगी, छाछ चल जाएगी खाने में।
राबड़ी वगैरह खाते हैं, कहते हैं ठंडक करती है नाश्ते में।
राबड़ी नाश्ते में ले सकते हैं, छाछ भोजन के तुरंत बाद ले सकते हैं। कहा जाता है भोजनांते अमृतम तक्रम, भोजन के अंत में तक्र जो है, छाछ जो है वो अमृत का काम करती है, चल जाएगी। लेकिन खट्टी नहीं हो ये ध्यान रखा जाए। और कोशिश अगर हो जाए तो गाय के दूध की छाछ थोड़ा ज़्यादा कंपैरेटिवली अच्छा काम करती है।
हम्म।
खाने को ज़्यादा चबा के खाना एसिडिटी का अपने आप में सबसे बढ़िया ट्रीटमेंट।
नहीं, फर्क पड़ा है, मैंने यहाँ पर करी है उस चीज की कोशिश।
अगर खाने को आपने 60 बार चबा के खा लिया, मैं वैसे तो 100 बार बोलते हैं अपन कि 100 बार चबा के खाओ, अगर 100 बार खा लिया तो एसिडिटी महीने भर में ऐसा लगेगा कि है ही नहीं, खत्म ही होगी।
हम्म।
60 बार भी अगर हम एक ग्रास को खा रहे हैं तो इतनी लार निकालते हैं और लार में बहुत अच्छे तरीके से एंटासिड प्रॉपर्टीज होती हैं, एसिड को न्यूट्रलाइज करने की प्रॉपर्टीज होती हैं।
मेरे को खाना खाने के बाद मुंह में खाना आता है, बचपन से है ये प्रॉब्लम।
इसको GERD बोला जाता है कि खाना खाया, खाना यहाँ पहुंचा, आमाशय और आहार नाल के बीच में एक द्वार होता है जिसको गैस्ट्रो एसोफेजियल जंक्शन बोला जाता है और जिसको कार्डियक स्फिंक्टर भी बोलते हैं, वो लूज हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, जिसको लेक्स एलियस बोला जाता है, अपन एंडोस्कोपी कराते हैं तो उसमें लेक्स एलियस बोलते हैं। तो उसको अंदर से आमाशय से ज़्यादा प्रेशर पड़ता है ना, तो ये लूज हो जाता है, खाना आमाशय का ऊपर की तरफ आना चालू होता है।
हम्म।
इसका नाम होता है गैस्ट्रो मतलब आमाशय, एसोफेजियल मतलब आहार नाल, रिफ्लक्स ऊपर की तरफ आना चालू होता है, गैस्ट्रो एसोफेजियल रिफ्लक्स।
बचपन से आती है ये प्रॉब्लम, मुझे शुरू से है। इस चक्कर में तो मेरे दांत बिल्कुल खराब हो गए, मतलब वो ऐसे।
इसका मतलब गैस बहुत बनती है। वो डेफिनेटली जिनके दांत खराब हो रहे हैं, ये मान लिया जाए कि पित्त का प्रकोप है, पित्त वो भी, पित्त जो है वो ऊर्ध्वगामी हो गया है, पित्त को जो उदान बात है वो मिलता है, तब फिर वो पित्त जो है ना आंखें और दांत को और नाक को खराब कर देता है, गला भी खराब रहना चालू हो जाता है।
हम्म। हम्म।
तो इसके लिए केवल चबा के खाना चालू कर दीजिए, ये समस्या आपकी खत्म हो जाएगी, ऑलमोस्ट बिल्कुल क्लियर ही हो जाएगी।
सर, थायराइड के लिए क्या कर सकते हैं? जैसे अब थायराइड की जो प्रॉब्लम भी बहुत लोगों में बहुत कम एज से आ रही है आजकल।
हाँ, थायराइड बेसिकली शरीर में BMR के कम होने की वजह से एक रोग होता है जिसको हाइपोथायरॉयडिज्म बोलते हैं। हाइपोथायरॉयडिज्म क्यों बोला जाता है? क्योंकि यहाँ थायराइड के हार्मोन जो है वो हाइपो हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। थायराइड के हार्मोन होते हैं T3 T4। अब लोग TSH में कंफ्यूज होते हैं, TSH thyroid का हार्मोन नहीं है, ये पिट्यूटरी से आने वाला है। जब आपके T3 T4 कम निकलते हैं तो T3 T4 का काम होता है खाने के पचने की दर को मेंटेन कराना। अब अगर ये कम निकल रहे हैं तो खाने के पचने की दर कमजोर हो जाएगी। अब आपने खाना तो खाया लेकिन पचेगा नहीं वो, अगर वो पचेगा नहीं तो धीरे धीरे करके अपच होना चालू हो जाएगी। अपच होगी तो शरीर में जो खाया गया है वो पचेगा नहीं, शरीर में लगेगा नहीं, तो थायराइड में कमजोरी आना चालू हो जाती है, पेट भारी रहना चालू हो जाता है, आपको आलस आलस सा बना रहेगा। खाना नहीं पचेगा तो अपच वाला खाना शरीर में रुकेगा, वजन को बढ़ाना चालू कर देगा, तो हाइपोथायरॉयड में वेट हमेशा बढ़ता रहता है।
वेट भी बढ़ता है।
नींद आपकी जो है ना, नींद नींद सी बनी रहेगी लेकिन साउंड स्लीप नहीं रहेगी, तो तंद्रा का भाव हमेशा बना रहेगा। ये थायराइड के लक्षण होते हैं। थायराइड को ट्रीट करने का भी सिंपल सा तरीका है कि जो T3 T4 का काम था, अगर वो काम आप थोड़ा सा पैसिवली एक्सरसाइज करके कराना चालू कर देते हो तो आपका थायराइड धीरे धीरे करके खत्म होना चालू हो जाता है। और थायराइड के लिए अगर कोई ढंग के जगह पे आप चले जाते हो, वो थोड़ा प्रॉपर तरीके से अगर आपको बताता समझाता है, तो निश्चित ही केवल व्यायाम थायराइड के लिए पर्याप्त ट्रीटमेंट है। अगर आपने सवेरे 1 घंटा, शाम को आधा घंटा 40 मिनट का अच्छे तरीके से व्यायाम करके पसीना निकाल दो आप, क्योंकि पसीना तभी आएगा जब बीएमआर बढ़ेगी, तो बीएमआर बढ़ गई तो थायराइड सही हो गया। अब आप जो दवाई खाते हो थायराइड में, वो बेसिकली वही तो ओरल हार्मोन ही तो है।
सब दवाई देते हैं बस, और क्या।
बिल्कुल। अब वो दवाई जो है वो ओरल हार्मोन है, जो T3 T4 आपके थायराइड नहीं निकाल पा रही थी, वो आपने मुंह से खा लिया, थायराइड को और आराम मिल गया कि भाई चलो ठीक है, झंझट ही कट गया, अब अपने को काय के लिए काम करना, अब आराम से रिलैक्स करते हैं। तो आज आप 25 mg से चालू करते हो और 4 साल 5 साल के बाद 125 mg पे पहुंच, हमारे पास आते हैं सैकड़ों लोग।
125 88 चलती है अभी मेरी।
बिल्कुल बिल्कुल। तो आपको केवल व्यायाम करना और खाने में वो भोजन करिए जो बहुत आसानी से पच जाता है, या फिर जिसको पचाने के लिए हम जितना व्यायाम कर सकते हैं वो अगर हम कर पाए तो फिर हम भोजन का थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो अच्छा खाना और ज्यादा व्यायाम। थायराइड के लिए सिंपल सी कुछ ऐसी एक्सरसाइजेज, जैसे थायराइड ग्लैंड गर्दन पर होती है तो गले पर होती है, गर्दन की एक्सरसाइजेज। तो थायराइड के लिए भी मेरा एक पूरा वीडियो है, hypothyroid by doctor Ramakant Sharma, YouTube पर सर्च करेंगे ना तो उसमें एक्सरसाइजेज स्पेसिफिक आसन कौन से करना है, प्राणायाम कौन सा करना है, बंद कौन सा कर सकते हैं, एक्सरसाइजेज कौन सी करनी है, कितनी देर के लिए करनी है, वो सारा बताया गया है, तो वो अपन देख सकते हैं, बढ़िया रहेगा। थायराइड को ईजिली खत्म किया जा सकता है, समस्या नहीं आएगी। सूजन है, आलस है, कमजोरी लग रही है, ये ज्यादा से ज्यादा महीने से 1.5 महीने में ही खत्म हो जाता है।
सर एक लास्ट क्वेश्चन हो रहा है कि नाक में जो नस्य में अपन जो तेल डालें वो कौन सा अच्छा रहेगा? जो ना
नस्य, वैसे मेरे हिसाब से तो नस्य का सबसे अच्छा तरीका जो होता है वो होता है कि आप एक बार तो नहाते समय और एक बार रात को सोने से पहले, जो इजीली अवेलेबल है, जिसमें आपको पेन नहीं लेने की जरूरत पड़े।
ऑलिव ऑयल डाल सकते हैं,
ऑलिव ऑयल भी डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे सरसों का तेल, दूसरे नंबर पर आप बादाम रोगन तेल, तीसरे नंबर पर आप चाहें तो ऑलिव ऑयल भी डाल सकते हैं, या फिर आयुर्वेद में कुछ प्रिपेयर्ड मेडिसिन आती हैं जैसे षटबिंदु तेल है, अणु तेल है, या गाय का घी है, ये कुछ भी ले
सरसों का तेल। अणु तेल भी आता है, तो इसे चेंज भी करना चाहिए, हर 2-4 महीने में चेंज कर रहे हैं या चेंज कर सकते हैं।
चाहें तो चेंज कर लें, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है, आप लगातार एक ही तेल का उपयोग भी कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये ध्यान रखें कि तेल ज़्यादा ना डाला जाए, हाँ, क्योंकि ज़्यादा अगर तेल डालते हैं तो एक निमोनिया होता है।
दो दो बूंद। हम्म।
हाँ, उस निमोनिया का मतलब होता है एस्पिरेटिव निमोनिया, एस्पिरेशन की वजह से एक निमोनिया होता है। तो कहीं हम ऐसा ना कर लें कि एक चीज़ को फ़ायदा लेने के चक्कर में दूसरे तरफ नुकसान। तो वो जो एस्पिरेशन निमोनिया होता है उसका मतलब होता है कि आपने कुछ नाक में डाला और वो धीरे धीरे करके ट्रैकियल ट्री से होते हुए फेफड़ों में थोड़ा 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 पहुंचते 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 उसने लंग्स की एफिशिएंसी को डल कर दिया। तो हम एक ड्रॉप दो ड्रॉप ज़्यादा से ज़्यादा, कभी कभी लोग कहते हैं गले तक आ गया था वो, फिर गला खराब हो गया था, इसका मतलब वो भर दिया, तो नाक को भरना नहीं है, ये ध्यान रखा जाएगा।
दो दो बूंद एक। बहुत ज़्यादा डाल, नेवल में भी डाल सकते हैं।
नेवल में डेफिनेटली, नाक में और नाभि में दोनों हमारे पूर्वज ये करते थे, नाक में उंगली से तेल लगाते थे और नाभि में भी नहाते समय तेल लगाते थे जरूर, तलवों पे घर्षण करते थे।
हम्म।
तो ये वो चीजें थी जो आंख में अंजन करते थे अच्छे तरीके से, मुंह में मंजन आंख में अंजन कहावत थी। तो अच्छी प्रोसेस थे, इनका चालू अगर कर देंगे ना इनको, तो इनसे धीरे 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 करके हमारे जो लाइफस्टाइल के डिसऑर्डर्स हैं वो तो धीरे धीरे करके ख़त्म ही हो जाएंगे सब।
Thank you sir.
Nothing.